लहौल स्पित्ति को जोडने के लिए बनी रोहतांग टनल बनकर तयार हो गई है और 29 स्टंबर को इस टनल का प्यायमोदी उदगाटन करेंगे वही इस टनल को लेकर सियासत भी गर्मा गई हैं कॉंघ्रेस ने इस टनल का नाम अटल रखने पर सवाल खड़े की हैं और टनल का नाम इंधिरा गंधिया स्टंदरता सेनानी के नाम पर रखने की सलाह दी है कॉंग्रेस अध्यक्ष कुल्दी प्राठोर ने कहा कि इस टर्नल का सपना पूर परधान मंत्री सुर्ग्य इंदीरा गांधी ने देखा था और 2010 में UPA अध्यक्ष सोनिय गांधी ने इस टर्नल के निर्मान कारे का शिलनयास किया था और तत्कालिन प्रधानमद्री मनमोहन सिंग ने इस टरनल के लिए राशी जारी की थी उन्होंने का कि इस टरनल के निर्माण में बीजेपी सरकार का कोई योगदान नहीं है और ना ही पूरा पीम अटल भिहारी बासपेई का इस टरनल के निर्माण के लिए कोई योगदान ह लेकिन मोधी सरकार और प्रदेश सरकार पूरव सरकारों के कारेव का नाम अपने नेताओं के नाम पर रख रही है जब कि इस टरनल का नाम इंदीरा गांधी के नाम पर या किसी सोतंतता सेनानी के नाम पर रखा जाना जाहिए लेकिन अटल के नाम पर रखने का कोई अचित्य नहीं बनता है। बता दें, रोहतांग टरनल का कारी UPA के कारेकर में शुरू हुआ था और इस टरनल का काम पूरा हो चुका है। और इसी माह पीम मोदी इस टरनल को जंता को समर्पित करेंगे। लेकिन इस टरनल का नाम अटल के नाम पर रखने पर सियासत भी गर्मा गई है। मैं कहना चाहता हूं कि जो यह टरनल है, इसका जो सपना था वो शिर्मति इंद्रा गांधी जी ने देखा था। और वो दो टरनल और भी लाउंस पीती में बनाना चाहती हैं। तो उनका सपना था कि यह टरनल बने और इसको मुर्त रूप जो है कॉंग्रिस की सरकार ने द अब मुझे इस बात की भी हरानी है कि इस टनल का नाम जो है प्याल टीवी के लिए शिम्ला सेई पुष्पेंदर की रिपोर्ट